लोकसवा चुनाप के नतीजों ने चौका दिया अमरितपाल और शेक अब्दुल रशीद ने जीता चुनाप इस वक्त हैं दोनों जेल में बन दोनों के शपत लेने पर क्यों है सस्पेंस लोकसवा चुनाप 2024 के नतीजे आ चुके हैं अदे की सरकार बनना भी तैघ है और नरिंद्र मोदी का तीसीरी बार प्रधानमंतरी बनना भी अब पक्का हो चुका है लेकिन इस बार के नतीजोंने हर किसी को चौका दिया है क्योंकि जिनकी उमीद नहीं थी उन्हें जनता का समर्थन मिला और जिनकी उमीद थी उन्हें जनता ने नाकार दिया लेकिन दो ऐसे लोगों के नाम शामिल हैं इसमें जो सांसत बने हैं जिनका नाम सुनता ही सबके होश ब्योड गए उनमें एक नाम पंजाब की खडूर साहिब सीट से जीत कराए अमरितपाल सिंग का है और दूसरा नाम जमू कश्मीर की बारा मुला सीट से चुनाब जीतने वाले शेक अब्दुल रसीद उर्फ इंजिनर राशिद का है यहाँ आपको यह बता दे अमरितपाल सिंग पर खालिस्तान समर्थक एजंडा फैलाने का आरोप है उसे ग्रफतार करके असम की डिब्रुगाट जेल में भेज जया गया था जबकि कश्मीर में दहशत गर्दों को फंडिंग करने के आरोपी इंजिनियर राशिद 9 अगस्त 2019 से तिहार जेल में बंद है बेशक ये दोनों जेल में बंद हो लेकिन लोगों ने इन दोनों को ना सिर्फ पूरा समर्थन दिया बल्कि बम पर बोटिंग साद इन्हें सांसद भी बना दिया लेकिन इन दोनों की जीत के बाद अब हर किसी के जहन में कई सवाल उठ रहे हैं उनमेंसे एक सवाल सबसे बड़ा यह है कि क्या, ये दोनों दूसरे सांसलों के साथ शपत लेंगे और उनके साथ सथन की कारवाही में हिस्सा ले सकेंगे तो इन सवालों का जवाब भी आखिरकार मिल गया कानुन के जानकार बताते हैं कि इसके बारे में नियम बहुत साफ है चुनाप जीतने के बाद एक सांसत के तोर पर शपत लेना देश के किसी भी नागरिक का सुम्वेधानिक अधिकार है अब इस मामले में देखा जाएं तो अमरितपाल सिंग और इंजिनियर राशित दोनों जेल में हैं इसलिए उनको शपत लेने के लिए संसत भवन में आने के लिए स्पेशल मंजूरी लेनी होगी शपत लेने के बाद उन दोनों को बेरंग वापस जेल में लोड जाना होगा मगर उन दोनों को संसत की कारवाही में हिस्सा लेने की अनुमती नहीं दीचा सकती है लेकिन इसके अलावा कभी भी इन दोनों की संसत सदस्ता रद होने का खत्रा भी बना रहने वाला है जैसे अमरितपाल सिंग या इंजिनिर्र रसीत को दो साल से ज़्यादा की सजा होगी वे दोनों संसत की सदस्ता के आयोगे घुशित कर दे जाए सुप्रिम कोर्ट ने अपने फैसले में साफ कहा है कि दो साल से जादा की सजा पाने वाले सानसदो का सदस्ता को ततकाल पर भाप से खत्म कर दिया जाना है बता दें आपको खालिस्तान समर्थक अमरितपाल सिंग को गरफतार कर अपरेल दोजार देश में राष्टे सुरुक्षा कानू यानि के अनेसे के तहट असम की डिब्रूगार जेल फेज दिया गया था माईशेक अब्दुलरसीद और्फ इंजिनेर रशित दहशत करदो की फंडिंग के आरूप में 9 अगस्ट 2019 से तिहार जेम में कैद है ऐसे मैप इन दोरों के शपत लेने और भविश्य पर सबके निगाएं ठीके हुई है फिलाल इसका वने बसत नहीं अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ